नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत महादेवी वर्मा का साहित्यिक परिचय लेकर आए हैं। देखो, ये साहित्यिक परिचय जो यहाँ पर हमने दिया है ये कक्षा नवीं विषय हिंदी और एमपी बोर्ड में पूछा जाता है। अगर किसी अन्य बोर्ड में भी पूछा जाता है इस तरह से तो उनके लिए भी ये उपयोगी साबित होगा। तो प्रश्न देखो इस प्रकार से पूछा जाता है कि दिया महादेवी वर्मा का साहित्यिक परिचय निम्न बिंदुओं के आधार पर लिखिए। कौन कौन से बिंदु हैं? पहला, दो रचनाएं, भाषा और शैली, साहित्य में स्थान। तो इन्हीं बिंदुओं के आधार पर हम उत्तर लिखेंगे। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, पेन जो काला पेन है उससे लिख देंगे उत्तर। उत्तर के बाद लिख देंगे महादेवी वर्मा का साहित्यिक परिचय। तो पहला है दो रचनाएं, तो दो रचनाएं हम लिखेंगे पथ के साथी, ये पथ का साथ नहीं है, पथ के साथी है ना, इस तरह से बड़ी की मात्रा लगेगी। तो और दूसरा है मेरा परिवार, ये रहा आपका मेरा परिवार, ये और ये पथ के साथी, इस तरह से। तो ये दो रचनाएं आप महादेवी वर्मा की चाहो तो ये दो रचनाएं लिख दो, या तो फिर आपको जो रचनाएं याद हो वो लिख सकते हैं। ठीक है, कोई भी दो रचनाएं लिख सकते हैं। अब अगला आता है फिर इनका भाषा शैली। तो बिंदु नंबर दूसरा है भाषा शैली का। तो भाषा शैली में लिखेंगे महादेवी जी ने अपनी रचना में निम्न भाषा शैली को अपनाया है। तो अब इसके सब बिंदु हम लिखते हैं। ठीक है, तो ये पहला लिखेंगे हम भाषा। तो भाषा हेडिंग डालकर लिखेंगे महादेवी वर्मा की भाषा शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, यानी ऐसी खड़ी बोली जो एकदम साहित्यिक भी है और शुद्ध भी है। उनकी भाषा में सरसता, माधुर्य और प्रवाह है। इनकी गद्य रचनाओं में भाषा का भाव और संगीत का संगम है। उनकी भाषा में शब्द का चुनाव विषय के अनुरूप होता है, यानी जो महादेवी वर्मा वो अपनी भाषा कैसी चुनते हैं अपने विषय के अनुसार। फिर आगे लिखेंगे आपकी भाषा में मधुरता एवं ललित गुण विद्यमान है। ठीक है, अब आता है दूसरा बिंदु शैली। तो शैली में हम लिखेंगे महादेवी वर्मा ने भाव और विषय के अनुसार विभिन्न शैलियों को अपनाया। तो कौन कौन सी शैली अपनाई है उसको हम अब देख लेते हैं। तो पहला हमने उपबिंदु डाला का, का में लिखा विवेचनात्मक शैली। तो इसमें लिखेंगे कि उन्होंने आलोचनात्मक निबंध इसी शैली में लिखे हैं। इस शैली में तत्सम शब्दों का अधिक प्रयोग किया। अब आता है तत्सम शब्द का अर्थ होता है संस्कृत शब्दों का प्रयोग। दूसरा खा, खा की बिंदु है वर्णनात्मक शैली। तो इसमें लिखेंगे जहाँ पर लेखक को कोई बात विस्तार से कहनी होती है वहाँ पर उन्होंने इस शैली को प्रयोग में लिया है। मेरे बचपन के दिन पाठ इसी शैली में लिखा गया है। अब आता है अगला बिंदु, बिंदु नंबर आपका गा। तो गा का बिंदु है भावात्मक शैली। इसके अंतर्गत हम लिखेंगे महादेवी वर्मा स्वयं भी बहुत ही भावुक रचनाकार रही हैं। उन्होंने उसके बाद आगे आता है आपका, उन्होंने संस्मरण और रेखा चित्रों की रचना भावात्मक शैली में की है। फिर आता है घा, घा में चित्रात्मक शैली, लेखिका ने रेखा चित्रों को लिखने में इसी शैली का प्रयोग किया है। अब आता है आपका तीसरा साहित्य में स्थान, तो लिखेंगे इसमें साहित्य में स्थान। महादेवी वर्मा आधुनिक काल की एक महान रचनाकार रही हैं। आपका गद्य और पद्य दोनों पर समान अधिकार रहा है, ये रहा। आपने संस्मरण और रेखा चित्रों पर विशेष कार्य आएगा किया है। आपकी रचनाओं में हृदय में आपकी रचनाओं में हृदय की भावना स्पष्ट दिखाई देती है। प्रतिभा की धनी महादेवी वर्मा का हिंदी जगत में ऊंचा स्थान है। तो ये देखो, हम आपके सामने लाए थे महादेवी वर्मा का यहाँ पर भाषा और शैली यानी साहित्यिक परिचय लेकर आए थे, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। यहाँ पर मैंने मुख्य मुख्य बिंदुओं को लिया जिससे आपको आसानी से पढ़ना, समझना और लिखना सरल रहेगा। तो फिर अगर उसके पश्चात भी इसमें किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा और ये बताइएगा ये आपको महादेवी वर्मा का साहित्यिक परिचय कैसा लगा। अगर किसी और भी लेखक या लेखिका का या कवि कवित्री का आपको साहित्यिक परिचय या जीवन परिचय कुछ भी चाहिए तो हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा। तो फिर आज के लिए इतना ही। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।